प्रदेश की तमाम खबरों के साथ हम आपके समक्ष आ चुके हैं। कई लेटेस्ट अपडेट्स आज इस बुलेटिन में हम आपके साथ साझा करने वाले हैं। देखिए, विशेष तौर से केंद्रीय बजट क्योंकि आज पेश किया गया है केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण की ओर से, और अभी हिमाचल प्रदेश को लेकर जानकारी दे तो कौन-कौन से वर्गों को यहाँ इसका लाभ मिलने वाला है, यानी कि किस घोषणा से किस वर्ग को लाभ मिलेगा, फिलहाल हिमाचल प्रदेश के लिए ये कितना ज़्यादा फायदेमंद साबित होने वाला है, बिल्कुल ये जानकारी हम आपके लिए लेकर आए हैं। और दूसरी बात रिएक्शंस को लेकर भी करेंगे कि आखिरकार कांग्रेस सरकार की ओर से किस तरह की प्रतिक्रिया इस बजट पर आई है और यहाँ विपक्ष की ओर से इस बजट को कैसा बताया जा रहा है। लेकिन सबसे पहले हम आपको उन घोषणाओं को लेकर बता देते हैं जो कि सभी वर्गों से जुड़ी है, यानी कि हिमाचल प्रदेश वासियों के लिए भी जो फायदेमंद यहाँ साबित होने वाली है, या फिर एक तरह से जो कुछ एक चीज़ें महंगी हुई हैं तो जेबों पर भी यहाँ प्रदेशवासियों के भार पड़ने वाला है। सबसे पहले सस्ती चीज़ों को लेकर जो ऐलान हुआ है आपको बताते हैं। देखिए, मोबाइल मोबाइल फ़ोन मैन्युफैक्चरिंग के लिए कुछ पार्ट्स पर कस्टम ड्यूटी घटा दी गई है। वहीं टीवी पैनल के ओपन सेल के पुर्जों पर भी कस्टम ड्यूटी पाँच फीसदी से घटाकर ढाई फीसदी यहाँ कर दी गई है। और लैब में बने हीरो की मैन्युफैक्चरिंग में इस्तेमाल होने वाली सीड पर भी ये ड्यूटी कम की गई है। और एक्सपोर्ट को बढ़ावा देने के लिए श्रिम्प फीड पर भी कस्टम ड्यूटी कम की गई है। तो फिलहाल इन कुछ एक चीज़ों को यहाँ सस्ता किया गया है। महंगी कौन सी चीज़ें हुई हैं? सिगरेट पर टैक्स सोलह फीसदी बढ़ा दिया गया है। कंपाउंडेंट रबड़ पर ड्यूटी को दस फीसदी से बढ़ाकर पच्चीस फीसदी कर दिया गया है। चांदी से बनी वस्तुएं भी यहाँ महंगी हुई हैं। और किचन इलेक्ट्रिक चिमनी पर कस्टम ड्यूटी साढ़े सात से बढ़ाकर पंद्रह फीसदी कर दी गई है। तो ये तीन से चार चीज़ें महंगी हुई है क्योंकि सभी वर्गों से जुड़ी है, तो बिल्कुल जानकारी देना हमने ज़रूरी समझा। हालांकि देखिए, अगर यहाँ टैक्स स्लैब को लेकर बात करें तो इसमें ज़रूर राहत मिली है। सात लाख रुपए तक अगर आपकी आय है तो टैक्स से आपको छूट मिलने वाली है। इससे पहले पाँच लाख से ज़्यादा यदि किसी की भी आय रहती थी तो उसे टैक्स का भुगतान यहाँ करना पड़ता था। हालांकि सात लाख रुपए तक यहाँ जिस किसी व्यक्ति की भी आय है तो उसे यहाँ ज़रूर परमिसिबल डिडक्शंस लेनी होंगी, उसके बाद ही ये टैक्स से छुटकारा उसे मिल पाएगा। फिलहाल हम आपको बारीकी से ये बता देते हैं, यदि ढाई लाख तक की बात करें तो इसमें कोई भी टैक्स प्रदान नहीं करना पड़ेगा। हालांकि इसमें परमिसिबल डिडक्शंस को लेने की भी ज़रूरत नहीं है। ढाई लाख से पाँच लाख तक की बात करें पाँच फीसदी टैक्स लगेगा। पाँच से साढ़े सात लाख तक दस फीसदी टैक्स लगेगा। साढ़े सात से दस लाख तक पंद्रह फीसदी टैक्स लगेगा। दस से साढ़े बारह लाख तक बीस फीसदी टैक्स है और साढ़े बारह से पंद्रह लाख तक पच्चीस फीसदी टैक्स है। पंद्रह लाख से अधिक पर तीस फीसदी टैक्स यहाँ पर रखा गया है। ये जो टैक्स स्लैब है साठ साल से कम उम्र की लोगों के लिए ही है। लेकिन बड़ी बात, जैसा कि हमने कहा, कि सात लाख तक मान लीजिए यहाँ किसी की भी आय है तो परमिसिबल डिडक्शंस यदि आप यहाँ ले लेते हैं तो उसके बाद आपको टैक्स का भुगतान नहीं करना होगा। अगली बात करना चाहेंगे कृषि क्षेत्र से संबंधित भी, क्योंकि हिमाचल प्रदेश में अधिकतर संख्या में किसान और बागवान हैं। तो देखिए, मोटे अनाजों को बढ़ावा देने के लिए 2200 करोड़ रुपए का फंड बनाया जाएगा। इसमें बाजरा, रागी और कट्टू का उत्पादन बढ़ाया जाएगा। वहीं पशुपालन, डेयरी और मत्स्य पालन का को लेकर भी यहाँ बढ़ावा दिया जाएगा। कृषि ऋण का लक्ष्य बढ़ाकर 20 लाख करोड़ किया गया है। ये फिलहाल किसानों पर इस बार हम कहना चाहेंगे खास फोकस हुआ है। अगली बात शिक्षा को लेकर करें तो बच्चों के लिए नेशनल डिजिटल लाइब्रेरी का गठन किया जाएगा। आदिवासी बच्चों के लिए खोले गए एकलव्य स्कूलों में अठतीस हज़ार आठ सौ शिक्षक बहाल होंगे। यानी कि हिमाचल प्रदेश में भी जो ट्राइबल क्षेत्र हैं वहां पर ये सुविधा प्रदान होने वाली है। और 5G service पर चलने वाले ऐप डेवलप करने के लिए इंजीनियरिंग संस्थानों में सौ लैब बनाई जाएंगी। <clears throat> अन्य घोषणाओं को लेकर अगर हम आपको जानकारी दें तो 2014 से मौजूद एक सौ सत्तावन मेडिकल कॉलेजों के साथ एक सौ सत्तावन नए नर्सिंग कॉलेज भी यहां खोले जाएंगे। 50 नए एयरपोर्ट और हेलीपैड बनाए जाएंगे, ये भी घोषणा हुई है। शहरी विकास पर 10,000 करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे और ट्रांसपोर्ट ढांचे पर पचहत्तर हज़ार करोड़ रुपए खर्च करने को लेकर भी यहाँ घोषणा हुई है। ये देखिए, कुछ एक पॉइंट्स हम निकाल कर लेकर आए थे जो कि सभी वर्गों से संबंधित है, लेकिन रिएक्शंस को लेकर अब यहाँ बात करना चाहेंगे कि आखिरकार हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू का इस पर क्या कुछ कहना था। पहली बात वो कह गए हैं कि ये बजट पूरी तरह से निराशाजनक है, मायूस करने वाला है। प्रदेशवासियों को यहाँ की भौगोलिक स्थिति पर बिल्कुल भी गौर नहीं फरमाया गया है। यहाँ विकास हो सके इसके लिए कोई भी विशेष पैकेज नहीं दिया गया है और एक तरह से यहाँ ये रस्म अदायगी हुई है कि बजट पेश करना था तो उसे कर दिया गया, आम आदमी पर ज़रा भी गौर फरम, नहीं फरमाया गया है। इससे हिमाचलवासी तो क्या देशवासी में कोई भी सहमत नहीं होने वाला है। दूसरी बात ये कुछ एक राज्यों को लेकर कह गए हैं कि दिल्ली, पंजाब, हिमाचल जैसे राज्य कर्ज के तले दबे हुए हैं, तो ऐसे राज्यों के लिए तो विशेष पैकेज दिया जाना चाहिए था ताकि अपने रिसोर्सेज और ज़्यादा ये राज्य बढ़ा सके, रेवेन्यू सरकार के पास आए और फिर इस कर्ज का भी भुगतान किया जा सके। लेकिन इस बात पर भी केंद्र सरकार ने गौर फरमाना जरूरी नहीं समझा है। हिमाचल प्रदेश एक तरह से पर्यटन क्षेत्र है, लेकिन पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए कोई भी खास घोषणा नहीं हुई है। रोजगार को लेकर, मनरेगा को लेकर भी कोई राहत यहाँ प्रदान नहीं की गई है। एक तरह से ये रस्म अदायगी हुई है, पूरी तरह से ये बजट निराशाजनक है, ये बात सीएम सुक्खू ने कही है। हालांकि पूर्व सरकार पर भी तंज कसते हुए उन्होंने ये कहा है कि पहले तो यहाँ पर भाजपा की ही सरकार थी, तो केंद्र अच्छी तरह से परिचित है हिमाचल के मसलों से और समस्याओं से। इसके अतिरिक्त खुद भी वो सीएम होते हुए इन सभी मसलों से परिचित करवा चुके हैं केंद्र को, लेकिन इसके बावजूद भी अभी तक कोई विशेष घोषणा यहाँ के लिए नहीं की गई है।
अगली बात अगर नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर से जुड़ी करें तो देखिए इनकी ओर से तो इस बजट को काफ़ी अच्छा बताया जा रहा है। इनका ये मानना है कि वित्त वर्ष 2023-24 के लिए जो ये बजट पेश किया गया है, इसमें सभी वर्गों का ध्यान रखा गया है। इसमें महिलाओं के ऊपर, बुजुर्गों के ऊपर भी खास गौर फरमाया गया है। किसानों को भी राहत प्रदान की जाएगी। हालांकि उदाहरण देते हुए इन्होंने ये कहा है कि सबसे पहले हिमाचल प्रदेश में प्राकृतिक खेती योजनाओं को शुरू किया गया था और देखिए अब बाकी राज्य भी प्राकृतिक खेती योजना को अपनाने वाले हैं। लगभग एक करोड़ के करीब किसानों को इसके दायरे में लाने की बात कही गई है। ये बात गौरव भरी है हिमाचल वासियों के लिए। दूसरी बात टैक्स स्लैब को लेकर इन्होंने कही है कि जिस तरह की छूट प्रदान की गई है, हर वर्ग को उससे राहत मिलने वाली है। महिलाओं पर भी यहाँ खास गौर फरमाया गया है। ग्रीन ग्रोथ को लेकर भी बात की गई है। एक तरह से डेवलपमेंट मॉडल पूरी तरह से इस बजट में नजर आ रहा है जो कि केंद्र सरकार की ओर से पेश किया गया है। खैर, अभी विपक्ष की हम बात करें तो शुरुआत से ही इनकी ओर से ये कहा जा रहा था कि पिछली बार भी जब बजट पेश हुआ था तो वो सभी वर्गों को ध्यान में रखते हुए पेश किया गया था और इस बार भी ऐसा ही हुआ है। लेकिन कांग्रेस की सरकार सिरे से इसे नकार रही है और विशेष तौर से यह आरोप केंद्र सरकार पर लगा रही है कि हिमाचल जो कि पहाड़ी क्षेत्र है, इसकी पूरी तरह से यहाँ अनदेखी हुई है, यहाँ के वर्गों को लेकर जरा भी जिक्र नहीं किया गया है और विशेष तौर से रोजगार को लेकर, पर्यटन क्षेत्र को लेकर उम्मीदें लगाई गई थी हिमाचल सरकार की ओर से, लेकिन कोई भी विशेष पैकेज नहीं दिया जा रहा है। अगली बात ट्रक ऑपरेटर से जुड़ी करना चाहेंगे, क्योंकि दाड़लाघाट क्षेत्र में आज भी इनकी ओर से आंदोलन किया गया है और दाड़लाघाट पुलिस थाना में 40 के करीब ये ट्रक ऑपरेटर्स थे जिन्होंने वहां पहुंचकर अपनी गिरफ्तारियां दी हैं। दरअसल अब इनका ये मानना है कि इनके सब्र का बांध टूट रहा है, वो इसलिए क्योंकि 50 दिन लगभग यहाँ होने को आए हैं और ये मामला नहीं सुलझ पाया है। कंपनी प्रबंधन झुकने के लिए तैयार नहीं है, उनकी ओर से वही रेट यहाँ पर ढुलाई भाड़े को लेकर बताए जा रहे हैं। दूसरी ओर सरकार भी इस मसले को सुलझा नहीं पा रही है। अब तो यहाँ ऑपरेटर्स की ओर से सरकार पर भी आरोप लगाया जा रहा है कि वो मध्यस्थता का कार्य कर रहे हैं, जबकि उन्हें तो ये पूरा मैटर इस टाइम तक सॉर्ट आउट करवा देना चाहिए था, ये पूरा मामला शांत होना चाहिए था, लेकिन यहाँ मध्यस्थता का कार्य सरकार भी कर रही है और आने वाले समय में अब ट्रक ऑपरेटर्स और ज़्यादा उग्र हो सकते हैं। इस बात को लेकर इन्होंने आज चेतावनी दी है। साथ ही साथ देखा जा सकता है 40 ऑपरेटर्स ने दाड़लाघाट पुलिस थाना में अपनी गिरफ्तारियां भी दे दी हैं। बड़ी बात इसमें यह है कि केवल ट्रक ऑपरेटर्स इसमें नहीं पिस रहे हैं। चलिए, इन्हें तो हज़ारों के हिसाब से, हालांकि अभी तक लाखों के हिसाब से नुकसान हो चुका है, लेकिन इस बीच जो रेस्टोरेंट और ढाबों के मालिक हैं या फिर जो जो एक तरह से वहाँ मैकेनिक बनकर बैठे थे, इन्हें काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो रहा है। घर परिवार चलाना ऐसे ही वर्गों को काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो गया है और सबसे ज़्यादा इसमें मजदूर वर्ग पिसता हुआ नज़र आ रहा है, जिनके पास इतनी सेविंग्स भी नहीं है। फिलहाल जो प्रवासी मजदूर वहाँ पर आए थे और एक तरह से दिहाड़ी लगा रहे थे, इन्हें अपना एक एक दिन निकालना वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो रहा है। तो जल्दी ही इसका समाधान निकाला जाए, ये ट्रक ऑपरेटर्स की ओर से अपील की गई है। अगली बात हम ऊना से जुड़ी यहाँ पर करना चाहेंगे, क्योंकि देखिए ऊना के ऑपरेटर्स भी अब यहाँ दाड़ला घाट के ट्रक ऑपरेटर्स के समर्थन में आ गए हैं। हालाँकि जो बरमाना वाली ट्रक यूनियन है और दाड़ला घाट वाली ट्रक यूनियन है, ये पहले से ही एकजुट होकर प्रदर्शन कर रहे हैं, आंदोलन भी कर रहे हैं और बैठकों में भी भाग ले रहे हैं। लेकिन ऊना के ट्रक ऑपरेटर्स भी अब इनके समर्थन में आए हैं। चार फरवरी को दाड़ला घाट पे चक्का जाम किया जाएगा और इन्हीं के समर्थन में ये ऊना के ट्रक ऑपरेटर्स भी अपने क्षेत्र में चक्का जाम करने वाले हैं। इनकी ओर से भी डिमांड ये उठाई गई है कि जल्दी ही इस मसले को हल किया जाए। ये अपने ट्रक ऑपरेटर भाइयों के साथ हैं। जब तक ये विवाद सुलझ नहीं जाता है, इसी तरह से इनका जो विरोध प्रदर्शन है वो जारी रहने वाला है। हालाँकि आज को लेकर अगर हम आपको नई अपडेट दें तो देखिए, अदानी कंपनी फ़िलहाल बैठक में नहीं पहुँची है सचिवालय में, क्योंकि ये सीएम सुखविंदर सिंह सुक्खू के साथ बैठक आज बुलाई गई है। ट्रक ऑपरेटर्स इसमें ज़रूर आए हैं अपने अपने सजेशंस इनकी ओर से वहाँ दिए जाएँगे। इससे पहले अधिकारियों के साथ बैठक हो चुकी है, मंत्री के साथ बैठक हो चुकी है, बात नहीं बनी, लेकिन अब यहाँ संभावना ये बनी हुई है कि सीएम सुखविंदर सिंह सुक्खू एक टुक फैसला अब इस पूरे मसले में ले सकते हैं, उसके बाद वो सबके लिए एक तरह से सर्वमान्य होगा। फिर भी यदि सहमति दोनों वर्गों के बीच में नहीं बनती है, कंपनी प्रबंधन की ओर से सहमति उस फैसले पर नहीं जताई जाती है, तो फिर कानूनी कार्रवाई भी यहाँ सरकार की ओर से इस पर करवाई जा सकती है। अगली बात पेपर लीक मामले से जुड़ी करना चाहेंगे, क्योंकि पुलिस भर्ती पेपर लीक मामले से जुड़ी अपडेट हम आपके लिए लेकर आए हैं। देखिए, पिछले कल ही हमने आपको ये अपडेट दी थी कि 50 जगहों पर सीबीआई ने छापे मारे हैं और बाहरी राज्यों में ये छापे मारने की जानकारी सामने आई है। आज सीएम सुक्खू की ओर से इस पर भी यहाँ प्रतिक्रिया दी गई है, जिसमें उन्होंने स्पष्ट ये करना चाहा है कि हिमाचल प्रदेश में पूर्व सरकार के समय 60 फीसदी ऐसी परीक्षाएँ रही हैं जिसमें पेपर लीक हुआ है। इस तरह का दावा कांग्रेस सरकार की ओर से किया जा रहा है। दूसरी बड़ी बात इन्होंने ये कही है कि सरकार की मिली भगत से कुछ एक अधिकारियों ने बेरोजगार युवाओं को लूटने का काम किया है, लेकिन अब इन सबका पर्दाफाश होकर रहेगा। सीबीआई जाँच कर रही है, आने वाले समय में और भी कई बड़े तथ्य सामने आने वाले हैं, बड़े खुलासे होने वाले हैं और किसी भी उस व्यक्ति को यहाँ पर नहीं बख्शा जाएगा, फिर चाहे वो कितने ही ऊँचे पद पर हो जिसकी इसमें मिली भगत रही होगी। देखिए, अभी तक फिलहाल एक सौ इक्यासी के करीब इसमें गिरफ्तारियाँ हो चुकी है। हालाँकि एसआईटी का गठन जब हुआ था उस वक्त ये गिरफ्तारियाँ हुई थी। अभी सीएम सुक्खू का ये कहना है कि हिमाचल विजिलेंस भी इस मामले में जांच कर रही है, लेकिन सीबीआई से वो पूरी उम्मीदें रखते हैं कि निष्पक्ष जांच की जाएगी, जो भी आरोपी होंगे उन्हें सामने लाया जाएगा और फिर उन्हें इसकी सज़ा भी मिलकर रहेगी, क्योंकि युवाओं के भविष्य के साथ एक तरह से ये खिलवाड़ हुआ है। पहले देखिए, एक पेपर के लीक होने का मामला सामने आया, फिर दो पेपरों के लीक होने का मामला सामने आया और अब कांग्रेस सरकार की ओर से आरोप ये लगाया जा रहा है कि लगभग साठ फीसदी पेपर यहाँ लीक हुए हैं।
अगली बात करना चाहेंगे बागवानों से जुड़ी, क्योंकि एक बार फिर इन्हें बड़ा झटका लगा है। हिमाचल प्रदेश में कोई और इस बजट से नाराज हो ना हो, लेकिन बागवान काफी ज्यादा नाराज चल रहे हैं, क्योंकि दो से तीन बड़ी मांगे इनकी ओर से यहाँ रखी गई थी, न केवल प्रदेश सरकार के समक्ष बल्कि केंद्र सरकार के समक्ष भी। सबसे बड़ी बात यह है कि इनपुट लागत में जीएसटी कम किया जाए, ये मांग इनकी ओर से हो रही थी। इस पर कोई गौर फिलहाल केंद्रीय बजट में नहीं फरमाया गया है, क्योंकि किसान बागवान केवल हिमाचल प्रदेश में ही नहीं बल्कि बाहरी राज्यों में भी हैं, उनकी ओर से भी ये डिमांड्स उठ रही थी। दूसरी बड़ी बात इन्होंने ये की थी कि इम्पोर्टेड सेब की जो सीमा शुल्क है उसमें वृद्धि नहीं होगी यदि यहाँ विशेष श्रेणी में इसे दर्जा नहीं दिया जाता है। तो अभी केंद्र सरकार की ओर से सेब को विशेष श्रेणी में भी दर्जा नहीं दिया गया है और इसी वजह से अब इसकी सीमा शुल्क में भी वृद्धि तब तक नहीं हो पाएगी, ये भी इनकी ओर से प्रमुखता से मांग रखी जा रही थी। इसके अतिरिक्त भी बागवान अपनी कई तरह की डिमांड्स रखते आए हैं, लेकिन कोई खास ऐलान इनके लिए नहीं किया गया है, ये आरोप लगा रहे हैं। हालांकि जिस तरह से कृषि स्टार्टअप को प्राथमिकता पर रखने की बात कही गई है, उसे लेकर इन्होंने ज़रूर आभार व्यक्त किया है, लेकिन बागवानों के हित में और भी कोई बड़े फैसले लिए जाएं, ये डिमांड इन्होंने फिर उठाई है। आने वाले समय में फ़िलहाल क्या कुछ होता है, क्योंकि अभी तो चलिए ये केंद्रीय बजट था, हिमाचल प्रदेश का भी अभी बजट सेशन शुरू होने वाला है, इसमें कितना गौर किसानों और बागवानों पर फरमाया जाता है ये बिल्कुल देखा जाएगा, क्योंकि कांग्रेस सरकार की ओर से आज ये भी केंद्र पर आरोप लगाया गया है कि हिमाचल के किसानों और बागवानों की पूरी तरह से अनदेखी हुई है, पर्यटन क्षेत्र को बढ़ावा देने के लिए भी कोई ऐलान नहीं हुआ है, यानी कि हिमाचल प्रदेश की वित्तीय स्थिति यहाँ जिन फील्ड्स पर निर्भर करती है वहाँ के लिए कोई भी घोषणा नहीं हो पाई है। स्टेट स्पेसिफिक घोषणा हम वैसे भी एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं केंद्र बजट से, लेकिन काफ़ी कम वर्गों को ही इससे राहत मिल पाएगी, ये यहाँ पर कांग्रेस सरकार की ओर से माना जा रहा है। आज शिमला के कुफरी में एक दर्दनाक हादसा पेश आया है। दरअसल गाड़ी में एक व्यक्ति सवार था, व्यक्ति पेशे से पटवारी बताए जा रहे हैं, चौंतीस वर्षीय थे और इनकी कार अनियंत्रित होकर खाई में गिर गई, जिसके बाद उसी मौके पर इनकी मौत होने का मामला सामने आया है और कार के परखच्चे उड़ गए हैं। काफ़ी ज़्यादा दर्दनाक एक तरह से हम कहना चाहेंगे ये मौत हुई है। अभी पुलिस ने मौके पर पहुंचकर वहां जांच शुरू कर दी है और आने वाले समय में जो भी इसमें अपडेट रहेगी बिल्कुल हम आपके साथ साझा करेंगे। हालांकि प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष और सांसद प्रतिभा सिंह की ओर से भी प्रतिक्रिया आई है इस बजट पर। इसमें इन्होंने एक बात तो ये कही है कि पहाड़ी क्षेत्रों की पूरी तरह से अनदेखी हुई है, कम से कम हिमाचल प्रदेश की भौगोलिक स्थिति पर तो केंद्र सरकार को गौर फरमाना चाहिए था, लेकिन ऐसा नहीं हुआ हुआ है। विकास के लिए कोई भी विशेष बजट का प्रावधान नहीं दिया गया है, एक बात इन्होंने ये कही है। और दूसरी बड़ी बात पूरे देशवासियों को लेकर इन्होंने कही है कि जो भी ये बजट आज पेश किया गया है इससे अर्थव्यवस्था नहीं सुधरने वाली है, ना ही विकास को गति मिलने वाली है। ये पूरी तरह से दिशाहीन बजट है, इससे देशवासी आने वाले समय में महंगाई के बोझ तले और ज़्यादा दबने वाले हैं और बेरोजगारी बढ़ने वाली है। सभी वर्गों पर गौर नहीं फरमाया गया है, केवल अपना फायदा ही केंद्र सरकार ने इस पर देखा है। ये बड़ा आरोप आज प्रतिभा सिंह की ओर से भी केंद्र सरकार पर लगा है।
अगली बात हम एचपीयू के छात्रों से जुड़ी करना चाहेंगे, क्योंकि एसएफआई छात्रों की ओर से यहाँ एक और प्रदर्शन भी किया गया है, साथ ही साथ इन्होंने चेतावनी दी है। अभी तक इनके री इवैल्यूएशन का रिजल्ट नहीं निकाला गया है। देखिए, दो महीने पहले की ये बात है, नवंबर में प्रथम ईयर के छात्रों का रिजल्ट घोषित हुआ था, अस्सी फीसदी छात्र इसमें फेल पाए गए थे और ऑनलाइन सिस्टम को लेकर यहाँ कई सवाल फिर उठ गए थे। छात्रों की ओर से ये कहा जा रहा था कि ऑनलाइन ढंग से ये चेकिंग हुई है, ठीक नहीं है, जो मार्क्स वो डिजर्व कर रहे थे उन्हें नहीं मिले हैं। फिर उसके बाद रीचेकिंग का फैसला हुआ था और इसे लेकर ऐलान ये किया गया था एचपीयू के कुलपति की ओर से कि 10 दिन के भीतर भीतर रिजल्ट घोषित हो जाएगा, लेकिन दो महीने बीत गए हैं, इन छात्रों का रिजल्ट अभी तक नहीं आ पाया है। चेतावनी इन्होंने दी है कि जल्दी ही इनका ये रिजल्ट घोषित कर दिया जाए, नहीं तो आने वाले समय में इन्हें उग्र होना पड़ेगा और हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय प्रशासन इन्हें और ज़्यादा उग्र होने के लिए मजबूर कर रहा है। अगली बात हम रिज माल रोड से जुड़ी करना चाहेंगे। दरअसल शिमला के रिज और माल रोड पर कुछ एक चीज़ों को लेकर प्रतिबंध लग गया है। यहाँ अब किसी भी तरह का जुलूस नहीं निकाला जा सकता है, कोई भी रैली नहीं निकाली जाएगी। बैंड बाजा या शस्त्रों पर भी यहाँ पूरी तरह से प्रतिबंध लगा है। इसके लिए यहाँ खास तौर से परमिशन लेनी होगी, किसी तरह की आम सभा भी वहाँ आयोजित नहीं की जा सकती है। बात केवल रिज या माल रोड की नहीं है, बल्कि स्कैंडल पॉइंट, लक्कड़ बाजार, कालीबाड़ी, एजी चौक और ओक ओवर, छोटा शिमला, इन सभी क्षेत्रों पर इस तरह से कोई भी प्रदर्शन नहीं किया जा सकता है, नारेबाजी नहीं की जा सकती है, रैलियां नहीं निकाली जा सकती हैं। दो महीने के लिए प्रतिबंध लगा दिया गया है। जिला उपायुक्त की ओर से ये आदेश जारी हो चुके हैं और स्पेशल परमिशन लेने पर ही यहाँ आम सभा भी अब आयोजित हो पाएगी अगले दो महीने में। यदि इसकी कोई अवहेलना करता है तो फिर कड़ा संज्ञान उस पर लिया जाएगा, ये भी जिला उपायुक्त की ओर से आज साफ किया गया है। अंत में मौसम की खबर भी हम आपको देना चाहेंगे, क्योंकि अभी छः फरवरी तक हालांकि देखिए मौसम साफ बताया गया है, लेकिन बीतो बीते दिनों जिस तरह की बर्फबारी ऊपरी क्षेत्रों में हुई थी उसके बाद अभी तक दुश्वारियां खत्म नहीं हो पाई हैं और दो सौ सतासी सड़कें अभी तक बंद बताई जा रही हैं, दो सौ चवालीस ट्रांसफार्मर भी अभी तक ठीक नहीं हुए हैं और 28 वाटर सप्लाई की स्कीमें भी लगभग बंद हैं। तो अभी स्थिति ऊपरी क्षेत्रों में कुछ इस तरह की बनी हुई है। हालांकि निचले क्षेत्रों में 6 फरवरी तक कोहरे को लेकर अलर्ट यहां जरूर जारी किया गया है। वाहन चलाते वक्त काफ़ी ज़्यादा सावधानी बरते, ये भी अपील मौसम विज्ञान केंद्र की ओर से हुई है। तो फिलहाल के लिए यही जानकारी, फिर मिलेंगे नई खबर के साथ।